अस्सलामुअलैकुम, welcome to MCQS HUB। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ lady cadet course 25 की इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको रिमेंबर रखने चाहिए Initial Test को देते हुए, ठीक है। और कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में भी मैं आपको गाइड करूँगी। अच्छा, नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Initial Test आपका टू टाइप का होता है। कौन कौन सा? इंटेलिजेंस टेस्ट और एकेडमिक टेस्ट, ठीक है। एक ही टेस्ट होता है, डेढ़ घंटे का आपका टेस्ट होता है। जब आप सेंटर पे जाएंगे सबसे पहले आपसे रोल नंबर स्लिप देखी जाएगी आपकी कि आइदर आज के दिन ही आपका टेस्ट है या किसी पुरानी डेट पे गुजर चुका है। अगर तो गुजर चुका है तब भी आपका टेस्ट नहीं लिया जाएगा और अगर बाद में होने वाला है तब भी उस दिन आपका टेस्ट नहीं लिया जाएगा। आपकी पहले रोल नंबर स्लिप चेक की जाएगी। उसके बाद आपका चेक करते हैं एकेडमिक आपकी डिग्रीज़, ठीक है, वो सब चेक करते हैं, सी एन आई सी चेक करते हैं, आपके पास अटेस्टेड फ़ोटो कॉपीज़ होनी चाहिए। वो सब मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बता दिया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच कर दूंगी, ठीक है। उसके बाद ऊपर आपको भेजा जाता है, ऊपर जाके आपके पास वहाँ पे टेस्ट का एक हॉल होता है, ठीक है। कई सेंटर्स में नीचे हॉल होता है, कई सेंटर्स में ऊपर हॉल होता है, ठीक है। देन वो आपसे प्रोस्पेक्टस की 300 फ़ी चार्ज करते हैं, ठीक है। वो चार्ज करने के बाद आपको ऐसे लाइन में खड़ा कर दिया जाता है कि अच्छा अब जो आगे लोग दे रहे हैं टेस्ट, उनका जैसे ही टेस्ट क्लियर होता है देन हम आपको आगे अंदर बुलाएंगे, ठीक है। इंटेलिजेंस टेस्ट पूरा कंसिस्ट करता है दो पार्ट के ऊपर, ठीक है, वो मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। बट इंटेलिजेंस टेस्ट जब होता है ना तो एक घंटे के बाद आपका रिज़ल्ट आता है, ठीक है। आधे घंटे के बाद रिज़ल्ट नहीं आता, मतलब आपने वर्बल पोर्शन कर दिया है तो डायरेक्टली आप नॉन वर्बल की तरफ चले जाएंगे, ठीक है। आपका टेस्ट बीच में ख़त्म नहीं होगा। एक घंटे के बाद आपको आता है नोटिफिकेशन कि आप एकेडमिक पोर्शन की तरफ मूव कर गए हैं या नहीं कर गए, ठीक है। अच्छा, इसमें मैं आपको बताती चलूँ कि इसी तरह की आपके पास स्क्रीन आती है जिसमें नेम होता है, रोल नंबर होता है, क्वेश्चन नंबर लिखा होता है, previous, next, stop, finish, start, ठीक है, इसी तरह होता है। अनअटेम्प्टेड अगर आप जो हैं वो नेक्स्ट पे चले जाते हैं उसको अटेम्प्ट किए बगैर, तो यहाँ पे अनअटेम्प्टेड के कॉलम में वो सारे क्वेश्चंस आपको शो हो रहे होते हैं, ठीक है। आप उन पे क्लिक करके आप अब टाइम वेस्ट ना करें, जो नहीं आता उसको स्किप कर दें, ठीक है। तो आप उन पे दोबारा से क्लिक करके वापस वो क्वेश्चन ओपन हो जाएगा, उसको बाद में देख के भी आंसर कर सकते हैं, ठीक है। जहाँ पे टाइम लिखा है वहाँ पे आपका टाइमर चल रहा होता है, ठीक है। इसी तरह की आपकी टोटल स्क्रीन होती है, ठीक है। अच्छा, इंटेलिजेंस टेस्ट के बारे में अगर हम बात करें तो मैंने जैसे आपको पहले बताया कि टू पार्ट्स होते हैं उसके, एक वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट जिसके sixty, sorry, eighty four M C Qs होते हैं, थर्टी मिनट्स में करने होते हैं, और दूसरा नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट जिसमें सिक्सटी फोर एम सी क्यूज़ होते हैं, थर्टी मिनट्स में करने होते हैं, ठीक है।
अब वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट के बाद आपकी स्क्रीन पे कुछ भी नहीं आता, डायरेक्टली आप नॉन वर्बल की तरफ चले जाते हैं। लेट्स सपोज़ कि आपने एटी फोर की जगह आपने अभी जो है वो सेवेंटी एम सी क्यूज़ ही किए थे, आपका टाइम ख़त्म हो गया, तो आप डायरेक्टली जो है वो नॉन वर्बल के पोर्शन की तरफ चले जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले पांच आपके पास एग्जाम्पल्स आती हैं, आप वो एग्जाम्पल्स के ऊपर प्रैक्टिस करते हैं, उसके बाद आपका टेस्ट जो है वो स्टार्ट होता है, ठीक है। वर्बल में भी फर्स्टली जो है वो पांच एग्जाम्पल्स आती हैं, उसके बाद आपका टेस्ट स्टार्ट होता है। और नॉन वर्बल में भी पहले आपके पास पांच एग्जाम्पल्स आती हैं, देन आपका टेस्ट जो है वो स्टार्ट होता है। और एकेडमिक पोर्शन में भी पहले आपके पास पांच एग्जाम्पल्स आती हैं, देन आपका टेस्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। लेट सपोज जैसे मैंने आपको बताया कि सेवेंटी एम सी क्यूज़ आपने किए, आपका टाइम ख़त्म हो गया, तो डायरेक्टली जो है वो नॉन वर्बल का जो आपके पास सिंपल टेस्ट होता है फाइव एम सी क्यूज़ का, वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो आपने फिर उसके बाद सिक्सटी फोर एम सी क्यूज़ आपके नॉन वर्बल के होते हैं, उनके लिए भी आपके पास टाइम थर्टी मिनट्स होता है। अच्छा, मैं वीडियो सीरीज़ आपके साथ शेयर करूंगी वर्बल एंड नॉन वर्बल दोनों की, ठीक है, जिसके अंदर मैं आपको कंप्लीट गाइड करूंगी और इंशाल्लाह वही एम सी क्यूज़ आपके पेपर में आएंगे। I will hundred percent guarantee you कि वही एम सी क्यूज़ आपके पास आएंगे, वही, ठीक है। तो मैं इंशाल्लाह आपके साथ वो सीरीज़ भी शेयर करूंगी वर्बल नॉन वर्बल की। अभी इंशाल्लाह आगे जो है, अभी तो रजिस्ट्रेशन की डेट्स चल रही हैं, तो साथ साथ मैं इंशाल्लाह अपलोड करती जाऊंगी वर्बल नॉन वर्बल की, ताकि आपकी प्रिपरेशन होती जाए, ठीक है। तो अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करती रहूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपको पता चलता रहे कि वर्बल के अब टेस्ट में अपलोड करना स्टार्ट हो गई हूँ, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्बल में कौन कौन से पोर्शंस आते हैं, ठीक है। नंबर सीरीज़ आती है, एनालॉगी आती है, ऑड मैन आउट आते हैं, डायरेक्शंस के क्वेश्चंस होते हैं, डे सीक्वेंस के क्वेश्चंस होते हैं, वर्ड फॉर्मेटिंग होती है, जंबल वर्ड्स होते हैं, कोडिंग एंड डिकोडिंग होती है, कॉमन सेंस के क्वेश्चंस होते हैं, एज रिलेटेड आपके जो हैं वो या फिर रिलेशंस के अकॉर्डिंग आपके क्वेश्चंस होते हैं। नंबर सीरीज़ क्या होती है, जैसे वन टू थ्री आगे क्या आएगा, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि फोर आएगा। किस कुछ किसी किसी केसेस में ऐसा होता है कि हंड्रेड एंड फाइव होता है, फिर फिफ्टी फाइव होता है, फिर हंड्रेड एंड टेन होता है, फिर सिक्सटी फाइव होता है, फिर हंड्रेड एंड फिफ्टीन होता है, तो नेक्स्ट आपके पास क्या आएगा, तो क्या आएगा आपके पास नेक्स्ट, इस तरह आपके पास जो है वो ऑप्शंस दिए होते हैं। एनालॉगी के क्वेश्चन होते हैं, ऑड मैन आउट क्या, एनालॉगी, ऑड मैन आउट, ये सारे जितने भी आपके पास ये एग्जांपल्स हैं ना, मैंने आपको ये बताए हैं टॉपिक्स, इसके सारे एग्जांपल्स इंशाल्लाह मैं आगे वीडियोस में ज़रूर कवर करूँगी, ठीक है। एनालॉगी के क्वेश्चन होते हैं, ऑड मैन आउट के क्वेश्चन होते हैं कि जैसे आपके पास आ, हो गया जैसे एक क्वेश्चन है, बहुत ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर सेंटर पे आता है, अभी मेरे जहन में वही आ रहा है इस टाइम पे, वरना इसकी मैं पूरी एक वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगी, ठीक है। जैसे ऐप हो गई, चिंपैंजी हो गई, बैबून हो गया, तो उसमें पांडा, पांडा जो है वो इस कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता, तो वो ऑड मैन आउट हो गया, ठीक है। डायरेक्शंस के क्वेश्चन होते हैं कि if Ali travels towards north, ठीक है, then he turns left and then he turns again left, तो अब उसकी प्रेजेंट डायरेक्शन क्या है, इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं। वो इजी मेथड से मैं सॉल्व करना आपको बताऊंगी, ठीक है। डे सीक्वेंस के क्वेश्चंस होते हैं, if second day of month is Friday, ठीक है, then twenty second day will be. इसका भी सॉल्व करने का बहुत ही ईजी तरीका है, वो मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगी कि उसमें किस तरह आपने कितने प्लस करने हैं और फिंगर टिप्स के आप ऊपर जो है ये आपको क्वेश्चंस आ जाएंगे, ठीक है। वर्ड फॉर्मेटिंग के क्वेश्चंस होते हैं, जैसे आपके पास आ, कुछ भी आ सकता है, जैसे अगर लिखा हुआ है लेट सपोज माउंटेन लिखा हुआ है, ठीक है, माउंटेन में एन की जो लोकेशन है वो कौन से नंबर पे आ रही है, ठीक है, तो उसको अरेंज करना भी मैं आपको बताऊंगी कि अगर दो वर्ड एक जैसे आ गए माउंटेन के अंदर, लेट सपोज कोई ऐसा वर्ड है जिसमें ए और ई जो है वो दो दो दफ़ा आ रहा है, तो आपने उसको कैसे लिखना है कि आप थर्ड वर्ड तक पहुंच सकें, ठीक है, वो भी इंशाल्लाह मैं आपको वीडियो में आगे गाइड करूंगी। जंबल वर्ड्स ऐसे होते हैं कि लेट सपोज़ जैसे ब्यूटी, ये क्वेश्चन बहुत आता है, ठीक है, ब्यूटी लिखा हुआ है तो वो ब्यूटी ऐसे लिखा नहीं होगा, उसके स्पेलिंग जो है वो आगे पीछे लिखे होंगे, जैसे वाई ई ए बी इस तरह लिखे होंगे, ठीक है, जंबल वर्ड्स ऐसे होते हैं। देन आपके पास कोडिंग एंड डिकोडिंग के क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि अगर लिखा हुआ है ना बियर, ठीक है, B E A R bear लिखा हुआ है, तो बियर को डिनोट किया हुआ है वन टू थ्री फोर से, ठीक है, और बियरिंग ऐसे ही कोई वर्ड लिखा होगा नेक्स्ट, ठीक है, तो उसको आगे नंबर्स दे दिए जाएंगे six seven eight nine ten, ठीक है। अब आगे आपको कोई और वर्ड दे दिया जाता है जिसके जो नंबर्स हैं ना वो सारे लिखे होते हैं वहाँ पे। लेट सपोज ईट दे दिया, ठीक है, तो ई भी था, ए भी था, टी भी था, ठीक है, तो उसमें से आप लोगों को देखना है कि ए का जो है वो नंबर कौन सा था, ए का लेट सपोज वन था, ठीक है, बी का कौन सा था, बी का लेट सपोज फाइव था, ठीक है, टी का क्या था, टी का लेट सपोज के नाइनटीन था। इस तरह जो है वो नंबर्स आपको लिखने पड़ते हैं कि एट अगर लिखेंगे तो एट का आपके पास क्या टोटल नंबर बनेगा, ठीक है। कॉमन सेंस के क्वेश्चंस होते हैं, इसमें ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जैसे अभी मुझे जो याद आ रहा है कि लेट सपोज आपके पास क्वेश्चन होता है कि why people read newspaper, ठीक है, तो इसका कॉमन सेंस का क्वेश्चन है कि टू गेट नॉलेज, ठीक है, why parents send their children to school, ठीक है, इस तरह के कॉमन सेंस के क्वेश्चंस होते हैं। एज रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, यहाँ पे बहुत लोग मिस्टेक करते हैं एज रिलेटेड क्वेश्चंस में। लाइक आपके पास अगर एज आ रही है तो इस तरह होगी कि if Ali is five If Ali sister is three times younger than her, ठीक है, him, sorry, if Ali sister is three time older than him, ठीक है, तो अली की अगर अब एज जो है वो दस साल है तो अली की सिस्टर की एज कितनी होगी, ठीक है। इस तरह के आपके पास क्वेश्चन होते हैं, तो बहुत से लोग मिस्टेक कर देते हैं। इसका जो बेस्ट सोल्यूशन है कि अली की अगर करंट एज फाइव थी तो उसकी सिस्टर उसकी थ्री टाइम्स है, ठीक है, तो थ्री टाइम्स मतलब फिफ्टीन ईयर्स एज है, तो एज का गैप कितना आ गया, टेन ईयर्स का, ठीक है। अगर अली की एज बाद में जाके ट्वेंटी ईयर्स है तो अली की सिस्टर की उस टाइम पे एज उसमें थ्री टाइम से मल्टीप्लाई नहीं करना, उसमें वो टेन गैप जो है वो फिल करना है, तो थर्टी ईयर्स उसकी एज होगी, ठीक है। रिलेशंस रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं कि अगर मेरी जैसे लेट सपोज़ ऐसे क्वेश्चन होता है कि मेरी आ, मेरी अम्मी की बहन का भाई, ठीक है, आपका क्या लगा, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके पास आ जाते हैं। ये आगे जाके वीडियोस में मैं तफसील के साथ हर एग्जांपल की, हर ये जो आपके पास पोर्शन है इसकी एग्जांपल्स शेयर करूँगी ताकि आपको अच्छे से आइडिया हो जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। देन है नॉन वर्बल Intelligence Test. इसके अंदर आपके पास आते हैं analogue, series, least like others, clock और एंटी क्लॉक के जो हैं वो क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। एनालॉग के क्वेश्चंस होते हैं, सीरीज़ के क्वेश्चन होते हैं, जैसे आ, अगर सीरीज़ में ये सब चल रहा है तो आगे जाके क्या आएगा, ठीक है। लीस्ट लाइक अदर के लेट सपोज सबके एरोज जो हैं वो अपवर्ड है और कोई एरो है जो डाउनवर्ड है तो वो लीस्ट लाइक अदर हो गया, ठीक है। अब इसी तरह क्लॉक वाइज और एंटी क्लॉक वाइज का है कि फोर इमेजेस हैं जिसमें पहले इमेज में जो है वो लेफ़्ट साइड पे ब्लैक कलर था, दूसरी में राइट साइड पे ब्लैक कलर गया है, तीसरी में जो है वो डाउन साइज पे आ गया है, राइट राइट कॉर्नर डाउन साइज पे, ठीक है। तो अगली इमेज में कहाँ जाएगा, तो ऑब्वियसली आपको पता है कि लेफ़्ट कॉर्नर पे जाएगा, नीचे वाली साइड पे, ठीक है। तो ये एनालॉग में चल रहा, सॉरी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है। एंटी क्लॉकवाइज में इसी तरह चेंज होता है। वो सारी एग्जांपल्स मैं इंशाल्लाह आगे वीडियोस में आपके साथ डिस्कस करूँगी, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है एकेडमिक टेस्ट। एकेडमिक टेस्ट जो है वो आपके एकेडमिक टेस्ट में भी आपके पास सबसे पहले फाइव एग्जांपल्स आती हैं आपके एकेडमिक पोर्शन से ही रिलेटेड, ठीक है। फिफ्टी एम सी क्यूज़ होते हैं जो कि थर्टी मिनट्स में करने होते हैं। बहुत सी गर्ल्स, मैंने अपने टाइम पे भी जब प्रिपरेशन की थी, फर्स्टली मुझे नहीं था आइडिया कि बॉयज़ के जो एकेडमिक टेस्ट होता है वो तो जर्नल होता है, ठीक है, बट गर्ल्स का एकेडमिक टेस्ट उनकी एकेडमिक पोर्शन से ही रिलेटेड होता है जो कि उन्होंने डिग्री की होती है। फिफ्टी एम सी क्यूज़ आएंगे, थर्टी मिनट्स में करने हैं और वही डिसिप्लिन जिसमें आपने इनरोल किया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के थ्रू, उसी के क्वेश्चंस आपके पास आएंगे, ठीक हो गया।
नेक्स्ट मैं आपको बताती चलूँ इनिशियल मेडिकल के बारे में। कंप्लीट गाइड में इसके लिए अलग से वीडियो आपको बता बताऊंगी और पूरा बताऊंगी डिटेल में कि कौन कौन सी चीज़ और कैसे चेक करते हैं, ठीक है। बट अभी मैं यहाँ पे आपको ओवरव्यू दे देती हूँ कि हाइट चेक करते हैं, वेट, थ्रोट चेकअप होता है, thyroid gland check gland checkup checkup होता है, उसके बाद आई साइड आपकी चेक करते हैं, फ्लैट फुट चेक करते हैं, केयरिंग एंगल होता है, नी नॉकिंग चेक करते हैं, चेस्ट मेजरमेंट और ईयर ड्रम का चेकअप होता है, ठीक है। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो इनिशियल मेडिकल में आपकी चेक की जाती हैं। मैं तमाम आपको बताऊंगी कि किस तरह चेक करते हैं, पहली कौन सी चेक करते हैं, सेकंड कौन सी चेक करते हैं, किस चीज़ के ऊपर रिलैक्सेशन नहीं है, ठीक है। जैसे मैं अभी आपको बता देती हूँ कि एक तो हाइट है जिसके ऊपर नो कॉम्प्रोमाइज़, अगर आपकी हाइट फाइव फीट लिखी हुई है तो आपकी फाइव फीट ही होनी है, ठीक है। अभी जैसे कि एडवर्टाइजमेंट में आपने देखा हो फाइव फीट जो है हाइट होनी चाहिए आपकी, अगर एक इंच भी कम है तो उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। आई साइट के ऊपर थोड़ा सा कर लेते हैं, बट मैं वो आपको बताऊंगी कि वो कैसे आप जो है वो आई साइट का टेस्ट भी क्लियर कर सकते हैं इजीली, ठीक है, नेक्स्ट वीडियोस में। अच्छा, जब आपका मेडिकल हो जाता है तो उसके बाद आपका Physical Test होता है। Physical Test जब मेडिकल आपका क्लियर हो गया, आपके जो फॉर्म है उसके ऊपर आपको Physical Test की डेट दे दी जाती है। Let suppose कि आज let suppose आज मेरा टेस्ट क्लियर हुआ, ठीक है, कल आपका टेस्ट क्लियर हुआ, परसों आपकी दोस्त का टेस्ट क्लियर हुआ, ठीक है। आपका मेडिकल तो उसी दिन हो गया जिस दिन आपका टेस्ट हुआ, बट आपके फ़िज़िकल की जो डेट होगी ना, let suppose कि जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा टेस्ट आज हुआ, आपका कल हुआ, आपकी फ्रेंड का परसों हुआ, तो हम तीनों की जो है वो फ़िज़िकल की डेट सेम हो सकती है, ठीक है। फ़िज़िकल के लिए पचास पचास गर्ल्स को भी एक साथ बुला लेते हैं जिन्होंने टेस्ट क्लियर किया होता है। Let suppose जिस दिन मैंने टेस्ट दिया दस गर्ल्स जो हैं वो पास हुई, ठीक है। आपने जिस दिन टेस्ट दिया उस दिन जो है वो ट्वेंटी टू गर्ल्स ने पास किया टेस्ट। आपकी फ्रेंड ने जब टेस्ट दिया तो उस दिन जो है वो पंद्रह गर्ल्स जो हैं क्लियर कर गई टेस्ट। तो हम सब का जो है फ़िज़िकल एक ही दिन रख दिया जाता है, ठीक है। तो आपको बता दिया जाता है कि कौन से ग्राउंड में आना है आपने और कितने बजे आना है। लेट ना होइएगा, अगर रेस स्टार्ट हो गई है देन आप जो हैं वो उसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर सकती, आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगी, या फिर अगर आप उनसे रिक्वेस्ट करें तो वो आपकी फ़िज़िकल की डेट आगे कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, टेस्ट की डेट भी जो है वो चेंज करवाई जा सकती है, बट वहाँ पे सेंटर पे जाके, ऐसे नहीं कि आप घर बैठे जो है वो टेस्ट की डेट चेंज करवा करवा दें, ऐसा नहीं होता। आपका जिस दिन टेस्ट है आप उस दिन जाएं, आप जाके रिक्वेस्ट करें, फिर आगे मामलात हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, Physical Test में वन वन माइल रनिंग होती है। वन माइल कितना होता है? वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर्स और फोर्टीन मिनट्स में आपने ये टाइम सॉरी फोर्टीन मिनट्स में आपने one point five, one point six kilometres cover करना होता है। अगर आप थोड़ी सी जॉगिंग तेज़ करें ना, तेज़ कदम उठाएं जॉगिंग के लिए, तो आप इसको इजीली क्लियर कर सकते हैं। अच्छा, एक और टिप जो फ़िज़िकल के लिए मैं आपको देना चाहती हूँ वो ये कि आप जो हैं वो नीचे की तरफ देखें और आप जो हैं वो जल्दी जल्दी जॉगिंग करें, ठीक है। बाकियों को छोड़ दें, कोई आगे है कोई पीछे है, आपने रुकना नहीं है। थोड़ा सा स्लो हो जाए, चलना स्टार्ट कर दें बेशक अगर आपसे नहीं हो रहा, आपने रुकना नहीं है किसी भी जगह पे, ठीक है। भागते रहना भागते रहना, बस ये सोचें कि ये आखिरी है, ठीक है। आप क्लियर कर जाएंगे इंशाल्लाह, और सबका ही क्लियर हो जाता है। बस एक या दो गर्ल्स रह जाती हैं जिनसे नहीं हो पाता, बाकी सबका क्लियर हो जाता है, ठीक है, इजीली क्लियर हो जाता है। अच्छा, जिस दिन आपका इनिशियल हो जाएगा ना है, उसी दिन आपसे फर्स्टली जो है वो सुबह सुबह कलेक्ट कर लिए जाएंगे आपसे फॉर्म्स, ठीक है। आपने इनिशियल सॉरी फिज़िकल पास कर लिया, फिज़िकल के बाद आपसे जो है वो आपको फॉर्म भी दिए जाएंगे वापस जो आपने उनको सबमिट करवाए होंगे, और साथ में आपको ISSB का फॉर्म भी दिया जाएगा। साथ तो आपको डेट बता देंगे कि दो या तीन दिन बाद जो है फ़लानी डेट पे आपने ये दोबारा से ISSB सेंटर में आके जहाँ पे आपने टेस्ट दिया था वहाँ आके सबमिट करवाने हैं, ठीक है। तो आप लोगों को वहाँ पे सबमिट करवाने पड़ेंगे। और जिन गर्ल्स की परसेंटेज हाई होती है, वेटेज हाई होती है Initial Test में, फ़िज़िकल में, और फ़िज़िकल के तो मार्क्स नहीं होते, सॉरी फ़िज़िकल के जी फ़िज़िकल के आपके पास मार्क्स नहीं होते, बट आपके जो होता है इनिशियल, इनिशियल मेडिकल उसमें हाइट के मार्क्स होते हैं, ठीक है। ये सब कुछ एनालाइज करने के बाद आपको जो है वो ISSB का कॉल लेटर आ जाता है, और जो गर्ल्स ISSB clear कर जाती हैं उनको जो है वो आगे फर्दर प्रोसीजर के लिए बुलाया जाता है। मैंने प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट एक्सप्लेन किया है कि किस तरह गर्ल्स को मेरिट बनता है, कितनी गर्ल्स को सिलेक्ट किया जाता है और कौन सी गर्ल्स हैं जो कि ज़्यादा उनके चांसेस होते हैं ISSB में जाने के लिए, और किस बेसिस के ऊपर जो है वो शॉर्ट लिस्टिंग होती है। ए टू ज़ी तमाम चीज़ें मैंने उस वीडियो में गाइड कर दी हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, अगर आपने वो नहीं देखी हुई तो वो वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो थम्स अप कर दें, सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिले। बहुत शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।